नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी के बंगाल के सबसे बड़े न्यूज चैनल में। इस वक्त बेहद बड़ी महा ओपिनियन के साथ हाजिर हो चुके हैं। जानेंगे आज इस वीडियो के माध्यम से कि जनता किस बार मांग क्या है, किसको जनता सत्ता के कुर्सियों को देने जा रही है, बंगाल में इस बार मूड मिजाज क्या है, किस पार्टी की कितनी सीटें आएंगी, समेत इस बार मूड मिजाज क्या है, ये तमाम जानकारी आपको बताई जाएगी। लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं इस OpinionPoll को बताने से पहले कि भाजपा भी इस बार लड़ाई में काफी तेजी से आगे निकलती हुई दिखाई दे रही है। जहां पर TMC को काफी ज्यादा झटका लग सकता है, तो कुछ सीटों पर भाजपा और तृणमूल कांग्रेस की कांटे की लड़ाई है। यह कौन-कौन सी सीटें हैं और यहां पर कितनी सीटें किसके पक्ष में जा रही है, इसी के बारे में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे। ये 10 जिले की 11 जिले की सीटें हैं। 11 जिलों की इन सीटों पर दरअसल आपको बता दें कि पूरी तरीके से कांटे की लड़ाई बताई जा रही है, यानी यहाँ पर पूरी तरीके से कांटे की लड़ाई जोर तोड़ से होगी। साथ ही साथ इस बार बिहार के बड़ी पार्टी RJD ने अपना फुल समर्थन TMC को दिया है, यानी तृणमूल कांग्रेस को दिया है, जिसको देखते हुए Mamtabanarji ने जी हां बिहारियों को गुंडा करार किया। उसके बाद में तृणमूल कांग्रेस की ओर से ये बयान आते ही जी हां राजद ने सफाई देने की कोशिश की। हालांकि राजद ने यह साफ किया कि बिहार के लोगों को उनका बोलने का मतलब नहीं था, इस बादशाह को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। अब दूसरी बात कि हिंदी भाषी जो वहां पर बंगाल में हिंदी बोलने वाले लोग हैं वो किसके पक्ष में जाते हैं, और यही आंकड़े जो हैं वो कहीं ना कहीं खेल खराब कर सकते हैं। तो आपको बताते हैं इस बार का महा OpinionPoll, यह 11 जिलों की OpinionPoll है। इस 11 जिलों की OpinionPoll में सबसे आगे कौन निकल रहा है, आपको सभी जानकारियां विस्तार से बताएंगे। हालांकि Mamtabanarji टूटे पैर लगातार रैलियां कर रही हैं और इस रैलियों को BJP इमोशनल करार देते हुए कहा कि ये रैलियां जो है सिर्फ और सिर्फ इमोशनल कार्ड के अलावा और कुछ नहीं है। यह इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश की जा रही है। लेकिन चलिए आज की सबसे बड़ी महा OpinionPoll जाते हैं कि इन 11 जिलों की सीटों पर कौन राज करेगा, कांटे की इस लड़ाई में किसकी एक सीट अधिक और किसी एक सीट कम आ रही है। लेकिन आपको बता देते हैं कि यह जनता की सुझाव है या आधिकारिक पुष्टि हम इसकी कोई भी नहीं करते हैं। आइए बढ़ते हैं बर्धमान की ओर। बर्धमान में टोटल 16 सीटें हैं और 16 सीटों में से 8 सीटें TMC प्लस RJD को जा सकती हैं, BJP को 7 सीटें जा सकती हैं, वहीं CPIM को जी हाँ एक सीटें जा सकती हैं और अन्य के खातों में 0 सीटें जाने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही है। आपको पूरी तरीके से बता देते हैं कि नेताओं की रैलियों में भीड़ को देखते हुए समेत जनता की इस बार की मांग क्या है, यह तमाम चीजों को देखते हुए यह एक OpinionPoll बनाया गया है और हम इस आधिकारिक पुष्टि नहीं करते कि इतनी सीटें आएंगी ही, तो यह आप बिल्कुल सही आंकड़ा ना समझे, यह आंकड़े गड़बड़ भी हो सकते हैं। वहीं बीरभूम की ओर बढ़ते हैं। बीरभूम में टोटल ग्यारह सीटें हैं। ग्यारह सीटों में से जी आपको बता देते हैं कि पांच सीटें TMC प्लस को जा सकती हैं और पांच सीटें BJP प्लस को जा सकती हैं। CPIM के खातों में एक सीटें दिखाई दे सकती है। यहां पर आप साफ देख सकते हैं कि कांटे की टक्कर TMC प्लस भाजपा में है और CPIM के खातों में कम सीटें जा रही हैं। हालांकि CPIM और कांग्रेस काफी ज्यादा जोरों शोरों से बंगाल की विधानसभा में अपना तमाम भूमिका निभा रहे हैं। हालांकि कम सीटें आने का कारण भी हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। दरअसल उत्तरी दिनाजपुर, जी हां आपको बता दें उत्तरी दिनाजपुर के बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पर टोटल नौ सीटें हैं और नौ सीटों में से छह सीटें TMC को जा सकती हैं, तीन सीटें भाजपा को जा सकती है और अन्य के खातों में जीरो जीरो सीटें जाने की संभावनाएं व्यक्त है। तो आपको बता देते हैं यहाँ पर अट्ठारह और पंद्रह सीटें, जी हाँ आप देख सकते हैं कि तीन सीटों का अंतर है BJP और TMC में। यह जनता की राय है, यह जनता से लिया गया एक छोटा सा राय है। इस राय के मुताबिक किसकी सरकार और किसकी यहाँ पर बोलबालाएं हैं इसके बारे में हम बता रहे हैं। यहाँ पर CPIM के खातों में भी पंद्रह सीटें जा सकती हैं चुनाव नतीजे आने के बाद में, हो सकता है। आइए बढ़ते हैं यहाँ पर, जी हाँ दक्षिणी दिनाजपुर में छह सीटें हैं। छह सीटों में चार सीटें आपको बता देते हैं कि TMC को जा सकती हैं, वहीं पर BJP के खातों में भी दो सीटें जा सकती हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि TMC प्लस के खातों में, TMC और RJD के खातों में बाईस सीटें आगे चल रही है, लेकिन BJP के खातों में फिलहाल सत्रह सीटें ही और अन्य का खाता भी नहीं खुल पाया है। CPIM के खातों में दो सीटें गई हैं। ये सीटें जी हाँ बढ़ सकती है, घट सकती हैं। ये नेताओं की रैलियों की भीड़ की पूछताछ का एक रिपोर्ट है, बता देते हैं आपको। आइए अगली दार्जिलिंग की ओर बढ़ते हैं। दार्जिलिंग में टोटल पांच सीटें हैं और दार्जिलिंग की इन पांच सीटों पर राज करती हुई नजर आ रही है BJP, क्योंकि दार्जिलिंग में तीन सीटों पर BJP विजय प्राप्त कर सकती है, वहीं दो सीटों पर TMC प्लस RJD कर सकती है और अन्य खातों में जीरो जीरो सीटें जाने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं। तो यह संभावनाएं दरअसल दार्जिलिंग को लेकर हैं। दार्जिलिंग में यह सीटें इतनी आ सकती हैं, ये आपको साफ साफ दिख रहा है कि चौबीस सीटों पर TMC और बीस सीटों पर BJP और CPIM दो सीटों पर अन्य खातों में जीरो सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। क्योंकि यह आंकड़े जी हाँ एक सटीक जानकारी के साथ हम नहीं बता रहे हैं, क्योंकि ये गलत भी हो सकते हैं, OpinionPoll है, दरअसल जनता की राय है। साथ ही साथ जलपाईगुड़ी, जलपाईगुड़ी में टोटल आठ सीटें हैं और जलपाईगुड़ी की आठ सीटों पर राज करती हुई नजर आ रही है BJP, क्योंकि यहाँ पर चार सीटों पर BJP विजय प्राप्त कर सकती है, तीन सीटों पर RJD प्लस और एक सीटों पर CPIM विजय प्राप्त कर सकती है। यहाँ पर जी हाँ, अन्य का खाता में जीरो जीरो, CPIM खाता में जीरो तीन और BJP खाता में ट्वेंटी फोर और RJD प्लस TMC ट्वेंटी सेवन पर आगे चल रहे हैं। और हम जलपाईगुड़ी के पास आ गए हैं। जलपाईगुड़ी में आते आते आप देख सकते हैं कि इतनी सीटें आ रही हैं। हम टोटल अभी फिलहाल जी हाँ छह विधानसभा छह जिलों की बात कर चुके हैं। आइए कूच बिहार में चलते हैं। कूच बिहार की आठ सीटों पर कौन राज कर रहा है? आठ सीटों पर तीन सीटें TMC को आ सकती हैं, चार सीटें BJP खातों में जा सकती हैं और इसी के साथ आउट यानी अन्य के खातों में भी एक सीटें आने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही है। तो अन्य के खाते में एक सीटें, CPIM खातों में तीन सीटें, BJP के खातों में अट्ठाईस सीटें, RJD प्लस TMC के खातों में तीस सीटें, दो सीटें यहां पर RJD प्लस TMC आगे चल रही है। हालांकि यह दो ही सीटें निर्णायक हो सकती है। ये दो तीन सीटें जो आगे चल रही है ये निर्णायक फैसला ले सकती है, क्योंकि धीरे धीरे दबाव बड़ा दबाव बन सकता है। दूसरी ओर बढ़ते हैं, जी हाँ, यहाँ पर कोलकाता, कोलकाता में किसकी विजय प्राप्त होती है? यहाँ पर हिंदी बोलने वाले भाषियों का कमी नहीं है, यहाँ हिंदी बोलने वाले भाषियों की अच्छी खासी वोटिंग है। और यहाँ पर क्योंकि कोलकाता में तमाम यूपी और बिहार के लोग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में रहते हैं, तो यहाँ पर ग्यारह सीटें हैं। ग्यारह सीटों में से कोलकाता की जी हाँ छः सीटों पर TMC राज कर सकती है, क्योंकि यहाँ पर दरअसल RJD ने समर्थन TMC को दिया है और पांच सीटों पर जी हाँ BJP राज कर सकती है और अन्य खातों में जीरो जीरो सीटें जाने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही हैं। हालांकि RJD अपना प्रभाव डाल सकती है चुनाव के नतीजों के ऊपर। साथ ही साथ हावड़ा, हावड़ा में टोटल सत्रह सीटें हैं और हावड़ा में भी काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो कि हिंदी भाषा बोलते हैं। हालांकि हम इसकी पुष्टि नहीं करते हैं कि उनके पास नागरिकताएं हैं या नहीं है, लेकिन उनसे पूछताछ के दौरान हमने जो पाया ये एक छोटा सा आंकड़ा, हावड़ा के सत्रह सीटों में आठ सीटें TMC को, नौ सीटें BJP को और अन्य के खातों में शून्य शून्य सीटें जाने की संभावनाएं व्यक्त की जा रही है। इसी के साथ अन्य के खातों में एक सीटें, CPIM के खातों में जीरो पॉइंट थ्री सीटें और साथ ही साथ BJP के खातों में बयालीस, RJD प्लस TMC के खातों में चौवालीस सीटें दिखाई दिया जाती हुई दिखाई दे रही है। ये आंकड़े आप साफ साफ देख सकते हैं। दूसरी ओर बढ़ते हैं, उत्तरी, यहाँ उत्तरी चौबीस परगना, ये सीटें निर्णायक होती हैं क्योंकि इस जिले में टोटल इकतीस सीटें हैं और यह इकतीस सीटें निर्णायक फैसला लेती हैं। हर एक बार के चुनाव में यहाँ काफी ज्यादा निर्णायक फैसले होते हैं।
और यहाँ पर इकतीस सीटों के साथ ही पंद्रह सीटों पर राज कर सकती है TMC, साथ ही साथ तेरह सीटों पर राज BJP भी कर सकती है, दो सीटों पर CPIM और एक सीटों पर अन्य भी राज्य कर सकता है। तो अन्य के खातों में दो, CPIM पांच, BJP पचपन और इसी के साथ उनसठ सीटों पर TMC आगे जा रही है। हालांकि ये जिला जो है उत्तरी चौबीस परगना, यहाँ पर काफी ज्यादा निर्णायक फैसले होते हैं और दक्षिण चौबीस परगना में तैंतीस सीटें हैं और ये भी निर्णायक फैसला लेती है, क्योंकि यहाँ पर यह तैंतीस सीटें ही और इकतीस सीटें ही मिलकर निर्णायक और बड़ा फैसला सुनाती हैं। यहाँ पर किसकी सरकार बन रही है आपको बता देते हैं। सबसे पहले तैंतीस सीटों पर राज करती हुई नजर आ रही है BJP, क्योंकि BJP के खातों में सोलह सीटें जा सकती हैं, पंद्रह सीटें TMC के खातों में जा सकती हैं और एक सीटें CPIM एक अन्य के खातों में भी जा सकती हैं। तो इसी के साथ आप देख सकते हैं कि टोटल चौहत्तर सीटों पर TMC, इकहत्तर सीटों पर BJP, CPIM छह और अन्य तीन सीटों पर राज कर सकता है। हालांकि हम ये जनता की राय और सुझाव के साथ ही इसको बनाए हैं, आप जानते हैं। तो यह तीन सीटें चार सीटें आगे चल रही है, चार सीटों पर विजय प्राप्त कर सकती है कहीं ना कहीं अधिक TMC. तो आज कितना इन्फॉर्मेशन बनेगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।